प्रत्येक माह के तीसरे बुधवार को होने वाला kisan diwas कलेक्ट्रेट सभा कक्ष में संपन्न हुआ। kisan diwas में आए किसानों ने अपनी समस्याएं अधिकारियों के सामने रखी, जिसमें प्रमुख रूप से झरेखापुर बड़ा गांव और नया गांव में सड़कों पर बैठे गोवंशों का मुद्दा रहा। इन गोवंशों से टकराकर जो दुर्घटनाएं होती हैं, इस ओर अधिकारियों का ध्यान आकृष्ट किया गया। पिछली बैठक में उठाए गए मुद्दे, जिसमें आवारा गोवंशों के द्वारा फसलों का नुकसान किए जाने व किसानों पर हमला कर चोटिल किए जाने का मुद्दा फिर से उठाया गया। प्रगतिशील कृषक आर पी सिंह चौहान ने बताया कि गोबरिया नदी का पुल टूटा है, लेकिन पी डब्ल्यू डी विभाग द्वारा उसका निर्माण नहीं कराया जा रहा है। जब तक निर्माण नहीं हो रहा तब तक किसी अन्य वैकल्पिक मार्ग की व्यवस्था कराई जाए। kisan diwas की बैठकों में पाया गया कि जिला खाद्य एवं विपणन अधिकारी sitapur, अधिशासी अभियंता विद्युत वितरण खंड प्रथम द्वितीय की चार शिकायतों के अतिरिक्त अन्य किसी अधिकारी द्वारा गत kisan diwas में प्राप्त शिकायतों का निस्तारण नहीं किया गया है। जिलाधिकारी द्वारा निर्देशित किया गया कि किसानों की शिकायतों का प्राथमिकता के आधार पर नियमानुसार निस्तारण कर अनुपालन आख्या एक सप्ताह में उप कृषि निदेशक sitapur को अनिवार्य रूप से उपलब्ध कराई जाए। किसान नेताओं में खासी नाराजगी देखने को मिली कि उनकी मांगें जस की तस हैं व कोई समाधान नहीं निकल रहा है। इस अवसर पर वीर बहादुर सिंह, उमेश पांडे, कौशलेंद्र मौर्य, रामसागर, संतोष कुमार इत्यादि किसान मौजूद रहे। वहीं जिलाधिकारी अनुज सिंह, मुख्य विकास अधिकारी अक्षत वर्मा, जिला कृषि अधिकारी मंजीत कुमार, जिला कृषि रक्षा अधिकारी शिवशंकर, भूमि संरक्षण अधिकारी महोली आर के यादव, जिला उद्यान अधिकारी सौरभ श्रीवास्तव, सहायक आयुक्त एवं सहायक निबंधन सरकारी समितियां एन सी शुक्ला आदि अधिकारीगण मौजूद रहे। इस मौके पर किसान नेताओं ने eye india से क्या कहा, वह आप भी सुनिए।
ये है किसान बैठक जो महीने के तीसरे बुधवार को होती है। इस सरकार के बनने के बाद से ये बैठक लावारिसों जैसी होती है। हम लोगों के गांव में कहावत है कि गरीब आदमी की तरह ही मना रहे हो। बारह बजे से बैठक है, पौन बजे साढ़े बारह बजे से इसी में उद्योग बंधु की भी बैठक है। साढ़े बारह बजे सी डी ओ साहब आते हैं, एक बजे के करीब कलेक्टर साहब आते हैं। हम लोग मुद्दे भूल जाते हैं, बार बार वही मुद्दे होते हैं, कोई सुनने वाला नहीं। सरकार की जय जयकार है, किसान उनकी नजरों में बेकार है। कोई न मुद्दा है न किसी मुद्दे पे कोई वार्ता है। सबसे ज्यादा समस्या हमारी आवारा पशुओं की है। मैं आपके सामने खड़ा हूं, मेरे एक एकड़ कंप्लीट होने के बाद में धान परसों चढ़ गए। हमारे बच्चे घरों से निकल नहीं पा रहे हैं क्योंकि दरवाजे पे सांड घूम रहे हैं। फिजिकल एक्सरसाइज उनकी बंद है। हिंदुस्तान का बचपन, सांडों के खौफ की वजह से घरों में दम तोड़ रहा है, कोई सुनने वाला नहीं। अब योगी जी की गाय है, वो योगी जी गोभक्त आदमी है। अब भाई तो गोभक्त हो तो अपनी गायों को अपने संरक्षण में रखो, हमारे बच्चों को काहे मरवा रहे हो? कोई सुनने वाला नहीं। एम एस पी का कोई मुद्दा नहीं, ऊपर से तमगा एक ये हो गया है। अभी बताऊंगा, हम लोग हम लोग बताएंगे सरकार को, हम लोग मार्च करने जा रहे हैं ट्रैक्टर को। ट्राली, दो ट्राली की दो ट्राली दो पहिए की ट्राली प्रतिबंधित हो जाएगी। ट्रैक्टर ट्राली हमारी जीवन रेखा है। हमारे घर का कोई भी वो यंत्र जिसको ये मोटर यान मानते हैं, हमारे लिए बैलगाड़ी है, मालवाहक है, हम उस पर जाएंगे भी, मुंडन भी कराएंगे, खेत भी जोतेंगे, अपना चालान करेंगे, ये जान ले लेंगे क्या? व्यापारियों को तबाह कर दिया, छात्रों को तबाह कर दिया, किसानों को तबाह करने दो दो हाथ होंगे इसी लालबाग चौराहे पे और इस पूरे कैंपस में ट्रैक्टर भरूंगा।
आवारा गोवंशों की समस्या को लेकर जिलाधिकारी महोदय ने क्या कहा?
जय किसान।
जिलाधिकारी महोदय पिछले चार मई बैठकों से बता रहे हैं कि हम लोग बनवा रहे हैं। सत्रह सौ संख्या बताते हैं जो आपके जिले के पशु अधिकारी हैं, कुल सत्रह सौ संख्या है छुट्टा जानवरों की जिले में। एक हजार तो कैलाश आश्रम पे है, पंद्रह सौ औरंगाबाद में है, पच्चीस सौ तो यही हो गए, सत्रह सौ से आठ सौ ज्यादा तो केवल दो जगह हो गए, दस हजार के ऊपर की संख्या है। और दूसरी सबसे बड़ी जो समस्या आने जा रही है, इन्होंने आदेश कर दिया कि कंपाइंड में वो क्या नीचे कुछ मुतफुन्नू से लगाने के लिए कुछ लगाने को है कंपाइंड से, वो लगने के बाद भूसा बन नहीं पाएगा। ये गोवंशों को खिलाएंगे क्या? अभी तक तो जैसे जो लोग कंपाइन से कटवा रहे थे उनसे हम लोग कह रहे थे भैया उससे भूसा बना के दो दो ट्राली, तीन तीन ट्राली, एक एक ट्राली, जिसकी जो हैसियत हो या जिसकी जो श्रद्धा हो वो गौशाला में दे दो। अब जब कंपाइन में एस एम एस वो जो बता रहे हैं अंग्रेजी में कुछ है मुतफुन्नूस, उसको जब ये लगा देंगे तो जब भूसा नहीं बनेगा तो जानवर क्या खाएंगे?
और सर एम एस पी के मुद्दे को लेकर क्या बात?
एम एस पी के क्या आप ये उम्मीद करते हैं कि वर्तमान भारतीय जनता पार्टी की सरकार में किसानों का कुछ भला हो सकता है क्या? किसी दूसरे का अगर हुआ हो तो किसानों का भी हो सकता है। बस गर्दन पे छुरियां चलाना, हमारे गुर्दे निकालकर बेचना इस सरकार में बाकी है, बाकी सब हो गया है।
सर आपका नाम?
उमेश पांडे, प्रदेश सचिव, भारतीय किसान यूनियन टिकैत।
एम एस पी के एम एस पी के मुद्दे पर अब समझ लीजिए आप, वो स्थिति हो गई, चाहे जितना रोए कोई, चाहे जितना चिल्लाए कोई, किसान है तो उसकी कोई सुनने वाला नहीं है। एम एस पी को दुनिया का सबसे बड़ा जो आंदोलन हुआ, भारतीय किसान यूनियन और संयुक्त मोर्चा का, जो दिल्ली में हम लोग बैठे रहे, लगभग उतना आज तक कोई विश्व में आंदोलन लंबा नहीं खिंचा था, फिर भी कोई एम एस पी पर सुनने वाला नहीं है। आज की जो हालत है, आप पूरे जिले में इस खबर को फैलाइए कि जिस खेत में गन्ने की फसल खड़ी है उस खेत में धान की फसल लेखपाल की मिली भगत से दिखाया जा रहा है और उसमें बाकायदे वो जो दलाल हैं वो लोग खरीद रहे हैं और जो किसान के पास धान है वो नहीं जा रहा है। एम एस पी ना तो गन्ने के रेट दे पा रहे हैं, ना तो गेहूं दे पा रहे हैं, ना धान का दे पा रहे हैं, काहे नहीं दे पा रहे हैं। बस दलालों की और सरकारों के बीच जो मिली भगत चली उसको किसान कभी लांघ नहीं पाएगा। वो ऐसी लक्ष्मण रेखा बन गई, उसको पार करते किसान या तो मार दिया जाएगा या सुसाइड कर लेगा। आवारा पशुओं से तो आप लोग खुद वाकिफ हैं। हम लोग अभी एक एकड़, अभी पांडे जी बता रहे थे, इनके एक एकड़ धान घर आते आते खत्म हो गए और मेरा एक एकड़ गेहूं वो सॉरी गन्ना फैक्ट्री जाते जाते खत्म हो गया। तो बर्बाद है किसान। और मैं तो कहता हूं जितना भी आदमी इधर खड़ा सुन रहा है या पीछे सुन रहा है या दाएं बाएं, कोई ये कह दे कि किसान आज आबाद है तो मैं ये देश छोड़ने को लिए तैयार हूं। आज ये किसान बर्बाद हो चुका है।
सर आपका नाम?
वीरेंद्र यादव नाम है,
आप इस संगठन में क्या है?
हम ब्लॉक अध्यक्ष हैं भारतीय किसान यूनियन के गोंदलामऊ से।
आज की मीटिंग को लेकर के हम लोग कई बार यहाँ आ चुके हैं और हमारे जो एम एस पी पे आप बता रहे हैं, कई लोग लिख कर दिया गया है किसान तो इस तरह से बर्बाद हो जाएगा, उसकी लागत नहीं निकल रही है। और हम जो दिल्ली में हमारा धरना प्रदर्शन हुआ, हम लोग वहाँ तेरह महीना जूझे, लेकिन सरकार उस पर कोई जुआ नहीं रेंग रहा है। हम लोगों का कोई भी रेट निश्चित है ही नहीं किसान का। जो किसान की फसल जो भी तैयार होती है उसकी उसका कोई रेट ही नहीं, मनमाना रेट लिया जा रहा है। और हम लोग पशु आवारा से तो बिल्कुल बर्बाद हो रहे हैं। कई बार हम लोग लिख कर दिए हैं। हम तो ये कह रहे हैं जो गौशाले इनके संचालित हैं, जो जिनमें सरकार पैसा दे रही है, उसमें तो जानवर बंद होना चाहिए। दस बीस जानवर के अलावा कहीं गौशाले में जानवर ही नहीं है।
तो इस इस मुद्दे पर क्या आश्वासन मिला आपको?
अब इस मुद्दे इस मुद्दे पर कोई भी आश्वासन नहीं, मौन है प्रशासन।
अच्छा, एम एस पी को लेकर आप लोग क्या क्या मांग करते हैं, क्या चाहते हैं उसमें?
एम एस पी को हम लोग ये चाहते हैं कि हमारी जो हम रेट है वो हमको मार्केट में निर्धारित कर दिया जाए, इससे कम नहीं बिकेगा। जो इनका जैसे जो भी है इनके सब रेट निर्धारित है कि इससे कम नहीं बिकेगा, तो हमारा लोगों का भी तो मार्केट में निर्धारित कर दिया जाए।
आ, क्या नाम है आपका, कहाँ से हैं
हमारा नाम बाल गोविंद, तहसील अध्यक्ष धौली।
वो मास्टर बाग में कम से कम एक एक हज़ार जानवर और अगल बगल गांव में, और शाम के टाइम जो है वहाँ पर जानवर इकट्ठा होते हैं। कई एक्सीडेंट वहाँ मास्टर बाग में हो चुके हैं, सिधौली बिस्वा रोड पे पड़ता है। इस तरीके की बहुत सी घटनाएं क्षेत्र में हैं, लेकिन बार बार यहाँ और एस डी एम साहब को सबको दिया जाता है, कहीं कोई कोई सुनने वाला नहीं है। हम लोग इससे बहुत त्रस्त हैं। खेती तो बर्बाद हो ही रही, लेकिन जान पे भी खेल रहे हैं। हमारी ग्राम सभा में जो है आ, आ, वो मथुरापुर ग्रा, ग्राम ग्राम सभा वो है ग्राम, उसमें जो है एक औरत के बारह बजे रात में पेशाब करने उठी और उसको मार दिए, तो उसके नौ टाँके सर में लगे। तो बताओ किस तरीके से अपना जीवन जी जिया जाए, और कोई सुनने वाला नहीं।
आपका नाम?
रामदास यादव, जिला अध्यक्ष, भारतीय किसान यूनियन sitapur.
खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye india.